KHEL SANSAR कार्यक्रम में सभी श्रोताओं का स्वागत है। श्रोताओं, KHEL SANSAR कार्यक्रम में आज हम बात करेंगे हॉकी के खेल के बारे में। बात करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं छत्तीसगढ़ के अन्तर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी मृणाल चौबे जी, जिन्हें छत्तीसगढ़ के प्रतिष्ठित खेल पुरस्कार गुंडाधुर अलंकरण से सम्मानित किया गया है। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ के तमाम खेल पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया है। तो आइए बात करते हैं मृणाल चौबे जी से। KHEL SANSAR कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले हम कार्यक्रम में ये जानना चाहेंगे कि चूंकि आप हॉकी के खेल में अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक खेल चुके हैं, तो आप ये बताएं कि आपका ये हॉकी के खेल का सफर कहाँ से शुरू हुआ?
जब मैं क्लास फोर में था उस समय मेरे हॉकी खेल का सफर प्रारंभ हुआ और उस समय मैं एज ए स्ट्राइकर हॉकी में खेलता था, लेकिन संयोग से एक टूर्नामेंट में हमारी टीम के पास कोई गोलकीपर नहीं था, तो मुझे अवसर मिला गोलकीपर बनने का और उस टूर्नामेंट में मैंने पेनाल्टी स्ट्रोक के माध्यम से पांच में से पांच स्ट्रोक रोके।
जी।
तो उस समय के जो मेरे कोच थे उन्होंने इस चीज से प्रभावित होकर के मुझे गाइड किया कि क्यों ना आप गोलकीपिंग शुरू करो, तो वहां से मेरे हॉकी के गोलकीपिंग का सफर प्रारंभ हुआ।
जी मृणाल चौबे जी, तो आप बताएं कि जो एक खिलाड़ी के तौर पे आपने खेलना शुरू किया प्रादेशिक स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर, कोई ऐसा आपका पहला खेल जहां से आपने शुरुआत की अपने हॉकी के खेल का और वहां पे आपने कुछ मेडल प्राप्त की, तो इसके बारे में हमें बताएं।
बहुत से ऐसे लम्हे हैं जब मुझे बहुत अच्छा महसूस हुआ है। जब पहली बार मैंने छत्तीसगढ़ बनने के बाद हमारा हॉकी में सबसे पहला मेडल आया था और वह छत्तीसगढ़ का सबसे पहला मेडल था किसी भी खेल में।
हम्म, हम्म।
केरला के कालीकट में वह राष्ट्रीय स्तर का प्रतियोगिता आयोजित किया गया था।
जी।
उस प्रतियोगिता के दौरान मुझे चिकन पॉक्स हो गया था, तो उस चिकन पॉक्स के प्रभाव से जूझते हुए मैंने उस टूर्नामेंट को खेला था और उसमें हम लोगों ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था, जो कि छत्तीसगढ़ का पहला मेडल था। वो एक ऐसा क्षण था जो मुझे आज भी याद आता है। इसके साथ ही एक ऐसा क्षण था जब मैं भोपाल में था और मेरे उस समय अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ था और मुझे भारतीय कैंप से बुलावा आया था और अपेंडिक्स के ऑपरेशन को हुए लगभग पंद्रह दिन हुए थे और मुझे यह भारतीय टीम से बुलावा आया था। तो जिस किसी भी डॉक्टर के पास मैं जाता था वो यही कहते थे कि अभी ऑपरेशन हुए ज्यादा दिन नहीं हुए हैं तो कुछ रेस्ट ले लीजिए, नहीं तो हो सकता है कि जो ऑपरेशन हुआ है उसमें कोई क्षति पहुंचे।
जी।
तो वो एक लम्हा था जब मुझे एक डिसीजन लेना था, क्योंकि हर बार ऐसा मौका मिलता नहीं है किसी को कि भारतीय टीम से एक अवसर मिले, खेलने के लिए बुलावा मिले।
जी।
तो उस समय एक अवसर था मेरे लिए और मैं चाहता तो उससे मना कर सकता था और मैं अगर दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ एक डिसीजन लेता जिसमें मेरे पूरे परिवार वाले मेरे साथ थे, तो मैंने ये डिसाइड किया कि नहीं, मैं जाऊंगा इंडिया कैंप में और वहां पर जाकर के अपना प्रयास करूँगा टीम में जगह बनाने की। और संयोग से मेरा पहला टूर सिंगापुर में इंटरनेशनल हॉकी चैलेंज में मैंने खेला और उसमें मैंने सफलता हासिल की।
जी।
उसमें हम लोगों ने इंडिया टीम ने सिल्वर मेडल जीता।
जी जी, बहुत अच्छी बात अभी आपने बताई है। तो मृणाल चौबे जी, हम जैसा जान पा रहे हैं कि आप एक कोच भी हैं, लंबे समय से हॉकी से जुड़े हुए हैं। तो बताओ, एक कोच आप अभी छत्तीसगढ़ में जो है हॉकी की स्थिति कैसी है?
बहुत बढ़िया स्थिति है। हमारे जो प्रदेश में सरकार काफ़ी अच्छा काम कर रही है। बहुत सारे हॉकी के इंफ्रास्ट्रक्चर, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर यदि हम कहें तो एक एस्ट्रोटर्फ ग्राउंड जिसमें इंटरनेशनल लेवल का हॉकी खेला जाता है, वो हमारे प्रदेश के सरकार के द्वारा बहुत सारे जगहों पर उसे बिछाया गया है। और यहाँ पे खिलाड़ियों में भी अपार संभावनाएँ हैं, केवल उनको तराशने की जरूरत है। छत्तीसगढ़ हॉकी संघ बहुत अच्छा काम कर रही है खिलाड़ियों को एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करने के लिए। तो बहुत अच्छा एक वातावरण हॉकी का छत्तीसगढ़ में है। और मैं लगभग 25 साल के आसपास मेरा प्लेइंग कैरियर रहा, लेकिन मेरे मन में एक बात आई कि प्लेइंग कैरियर के बाद भी हम खेल से कैसे जुड़े रहें।
जी।
तो फिर मैंने कोचिंग का कोर्स किया, जिसमें मैंने नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स, जो भारत सरकार का भारतीय खेल प्राधिकरण का एक उपक्रम है, वहां से diploma in sports coaching A grade A plus grade के साथ में हासिल किया। और मैं उड़ीसा टीम के साथ एज अ कोच जुड़ चुका हूँ, मध्य प्रदेश हॉकी एकेडमी टीम के साथ मैं एज अ कोच जुड़ चुका हूँ और पंजाब स्टेट गवर्नमेंट में भी मुझे काम करने का अनुभव है। Round glass hockey academy Punjab है।
जी।
तो छत्तीसगढ़ टीम के साथ मैं हमेशा जुड़ा रहता हूँ, यहाँ के बच्चों को गाइड करते ही रहता हूँ। तो बहुत कम समय में कोचिंग का भी काफ़ी अनुभव मैंने प्राप्त किया। और हाल ही में राउरकेला में आयोजित महिला हॉकी प्रतियोगिता में 23 साल में पहली बार छत्तीसगढ़ की हॉकी टीम ने कोई मेडल जीत करके वापसी करी है और उसमें मैं एज अ कोच उस टीम के साथ गया था, जिसमें हमारी टीम ने गोल्ड मेडल जीता है।
तो ये किस वर्ष की बात है?
अभी हाल ही में ही 2024 में राउरकेला में संपन्न हुए अखिल भारतीय महिला हॉकी टूर्नामेंट में छत्तीसगढ़ टीम ने विजेता होने का गौरव प्राप्त किया।
बहुत अच्छी बात है। तो मृणाल चौबे जी, हम अब जानना चाहेंगे आपके हॉकी के जो पूरे कैरियर की, वो किन किन देशों में आपने अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर खेले हैं?
2003 से 13 तक भारतीय हॉकी टीम का प्रतिनिधित्व करते हुए मैं उन सभी देश में खेल चुका हूं जहां पर एक अच्छी हॉकी खेली जाती है। Australia, Germany, Singapore, Malaysia, Argentina, तो बहुत सारे देश में मैं जा करके खेला हूं। और मैं मैं भाग्यशाली रहा हूं कि जहां पर भी मैं खेला हूं, जितने भी टूर्नामेंट मैंने खेले हैं उन सभी टूर्नामेंट्स में मेरे पास मेडल है। केवल एक टूर्नामेंट में मेरे पास मेडल नहीं है, बाकी सभी टूर्नामेंट्स में मैं, मैं मेडल जीत चुका हूं। एशिया कप में मेरे पास गोल्ड मेडल है और वो एशिया कप का जिक्र करना यहाँ पर बेहद जरूरी है, क्योंकि उस टूर्नामेंट में जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरे प्लेइंग कैरियर की शुरुआत स्ट्राइकर के रूप में हुई थी, लेकिन संयोग से मैं गोलकीपर बना। तो उस एशिया कप के टूर्नामेंट में वर्ल्ड रिकॉर्ड मेरे नाम पे है, एक स्ट्राइकर और गोलकीपर दोनों पोजीशन पर खेलने की। और मुझे मेरे कोच ने यह मौका दिया क्योंकि वह जानते थे कि मृणाल गोलकीपिंग के साथ स्ट्राइकर के तौर पर भी खेल सकता है। तो उस टूर्नामेंट में मुझे मौका मिला। मैंने पेनाल्टी कॉर्नर बनाया, जिसमें हमारे पेनाल्टी कॉर्नर विशेषज्ञ दिवाकर राम ने गोल मारकर हमें उस एशिया कप में गोल्ड मेडल जिताया था।
आप छत्तीसगढ़ से निकलकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक गए, ये हमारे छत्तीसगढ़ के लिए काफी गौरवान्वित करने वाली बात है। तो मृणाल चौबे जी, आपने अभी जिक्र किया एशिया कप के बारे में, तो ये बताएं कि ये एशिया कप 2007 में कहाँ हुआ था और इसमें जो आपकी भूमिका थी खेलों में और हमारे छत्तीसगढ़ के जो एक स्थान प्राप्त हुआ वो कैसा था और उस खेलों के बारे में थोड़ा सा अपने अनुभव बताएं।
एशिया कप जो है वो हैदराबाद में हुआ था, इंडिया ही होस्ट करी थी और क्योंकि हमारा होम ग्राउंड था तो हमें फैंस का भी काफी अच्छा सपोर्ट मिल रहा था। बहुत ही बेहतरीन टूर्नामेंट वो हमारे लिए था और उस टूर्नामेंट की सबसे बड़ी खासियत ये थी कि हम पूरे टूर्नामेंट में एक भी मैच उसमें हमने हारा नहीं था। अपराजय होते हुए हमने फाइनल तक के अपनी सफर तय करते हुए फाइनल में जीत प्राप्त की और मेरे लिए बहुत खास टूर्नामेंट था, मेजर टूर्नामेंट था मेरे कैरियर का वो। उसके जीतने के बाद में मुझे बहुत मान सम्मान मिले। मुझे छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा सर्वोत्कृष्ट खिलाड़ी गुंडाधुर सम्मान, शहीद राजीव पांडे पुरस्कार, शहीद कौशल यादव पुरस्कार, खेल के जितने भी पुरस्कार छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा दिए जाते हैं वो सभी पुरस्कार मुझे दिया गया। तो वह एक गौरवशाली क्षण था और मुझे सम्मानित भी उसके द्वारा किया गया, जिससे के बाद मेरी और जिम्मेदारी बढ़ी और मेहनत के करने के प्रति और मैंने दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ में मेहनत किया और आगे चल करके मैंने अपने इंडिया टीम के सफर को कायम रखा।
जी जी। तो मृणाल चौबे जी, जैसे अभी आपने बताया कि छत्तीसगढ़ के कुछ प्रतिष्ठित सम्मान आपको प्रदान किए गए हैं, तो उनके बारे में बताएं कि वो किन किन प्रतियोगिताओं को दिए गए और किन किन प्रतियोगिताओं में लगातार पदक प्राप्त करने के लिए आपको दिए गए।
शहीद कौशल यादव जो सम्मान है वो राज्य शासन के द्वारा भारतीय जूनियर टीम में किसी मेजर टूर्नामेंट में मेडल जीतने पर दिया जाता है। तो वह मैं जब जूनियर टीम रिप्रेजेंट किया था भारतीय हॉकी टीम, तो उस समय जब मैंने मेडल जीता था उसके लिए मुझे दिया गया। उसके बाद सीनियर इंडिया रिप्रेजेंट करने के लिए शहीद राजीव पांडे पुरस्कार छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा दिया जाता है, तो उस पुरस्कार को मैंने तब ग्रहण किया। और पूरे राज्य में जो सर्वोत्कृष्ट खिलाड़ी होता है उसको राज्य के स्थापना दिवस के दिन में किसी एक खिलाड़ी को वह सम्मान दिया जाता है, उसका नाम है गुंडाधुर सम्मान, तो वह भी मुझे दिया गया। इस प्रकार से मुझे तीन सम्मान राज्य शासन के द्वारा, उसके अलावा अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस मुझे मेरे विभाग के द्वारा जिसमें मैं अभी कार्यरत हूँ, जिसे भारत के नियंत्रक एवं महालेखाकार हम स्टेट में उसे असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के रूप में मैं कार्यरत हूँ, तो वहाँ से मुझे दिया गया। और मैं कुछ संस्था के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में, मेंटोर के रूप में भी काम कर रहा हूँ। रुद्राक्षम वेलफेयर सोसाइटी राजनांदगांव की एक संस्था है जो खेल एवं खिलाड़ी उत्थान के लिए बहुत अच्छी तरह से काम कर रही है, तो उस उनको भी मैं गाइड करने का काम कर रहा हूँ।
जी जी। तो मृणाल जी, अब हम चलते हैं कुछ पदकों के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर या राष्ट्रीय स्तर पर खेले गए हो।
जैसे कि मैंने आपको बताया कि एशिया कप में मैंने गोल्ड मेडल जीता, उसके बाद फिर मैंने साउथ एशियन गेम्स में सिल्वर मेडल जीता, इसके साथ ही Singapore international hockey challenge cup था उसमें सिल्वर मेडल जीता। और लगभग सभी टूर्नामेंट्स में जो जिसको जिन भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करते हुए मैंने मेडल जीता। एक केवल एक टूर्नामेंट था जूनियर वर्ल्ड कप, उसमें मैं मेडल से चूक गया। बाकी सभी टूर्नामेंट्स में जो भारतीय टीम हॉकी टीम का प्रतिनिधित्व करते हुए मैंने मेडल जीता है।
जी, तो मृणाल जी, आप, हम बात करें हॉकी के बारे में, तो आप देखें कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब हॉकी के लिए हमारी टीम जो उतरती है तो हम देख पा रहे हैं कि पूरे भारत में जब हॉकी की बात होती है तो चूंकि हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल भी है, तो उसके बाद भी वो पदक की उम्मीद जो हम करते हैं वहां तक नहीं पहुंच पाते, तो इसका क्या कारण हो सकता
इसका बेसिक कारण है कि हम लोगों को ग्रास रूट लेवल से ही बच्चों के ऊपर फोकस करके टैलेंट आइडेंटिफिकेशन करके, ये बहुत हमारा एक कमी रही हुई है कि हम लोग टैलेंट आइडेंटिफिकेशन प्रोग्राम में बहुत लथार्जिक हैं, उसमें ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए टैलेंट आइडेंटिफिकेशन का मतलब ये कि हम ग्रास रूट लेवल से ही, जमीनी स्तर से ही बच्चों का एक आइडेंटिफाई कर लें कि वो कौन से खेल के लिए उपयुक्त है, मतलब कौन से खेल में वो महारत हासिल कर सकता है। वैसा कर करके अगर हम ग्रास रूट लेवल पे खिलाड़ियों को अच्छे से ट्रेनिंग दे, क्वालिफाइड कोचेस के द्वारा उनको ट्रेनिंग दे, तो वहां से जो बेस स्ट्रांग होगा, उसके बाद जब हम एक इंडिया टीम में प्रतिनिधित्व करते हुए जब जाएंगे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, तो उसका एक फायदा निश्चित तौर पर मिलेगा।
है? तो मृणाल चौबे जी, हम अब चलते हैं हॉकी के खेल की तरफ। तो हॉकी के खेल को देखा जाए तो जब प्रादेशिक स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलते हैं तो आपको क्या देखने को मिलता है कि तो हॉकी के खेल में क्या बदलाव आते हैं?
निश्चित तौर पर लेवल के हिसाब से हॉकी खेल में कुछ कुछ डिफरेंसेस आते हैं और सबसे जो मेन डिफरेंस होता है वो साइकोलॉजिकल डिफरेंस होता है। एक कॉन्फिडेंस लेवल जो आपका होना चाहिए, वो कॉन्फिडेंस लेवल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत स्ट्रांग कॉन्फिडेंस होने की आवश्यकता है, एक साइकोलॉजिकल स्ट्रांगनेस होने की आवश्यकता है। बाकी आ, कहा जाता है कि जैसा टीम वैसा अपने आप को इम्प्रूव करने की आवश्यकता है और हर एक लेवल पे एक अलग प्लानिंग के साथ में खिलाड़ी को काम करने की आवश्यकता है। अलग अलग टूर्नामेंट का अलग अलग प्लानिंग होता है और हम लोग जैसे कि किसी मैच को खेलने जाते हैं तो उससे पहले बहुत सारी प्लानिंग, वीडियो एनालिसिस वगैरह करते हैं। हर एक स्टेज पे डिफरेंट डिफरेंट प्लानिंग करने की आवश्यकता होती है। उम्र का एक जो बाइफर्केशन है वो हॉकी में भी किया गया है। यदि स्कूल की बात करें तो स्कूल में अंडर 14, अंडर 16 और अंडर 18 एज ग्रुप के तहत टूर्नामेंट्स आयोजित किए जाते हैं। और यदि हम जो ओपन टूर्नामेंट्स की बात करें तो अंडर 16 से वह टूर्नामेंट प्रारंभ होता है और अंडर 21 और अंडर 21 के बाद में एक डेवलपमेंट टीम भी होती है और उसके बाद में हॉकी की एक सीनियर टीम होती है। तो इस प्रकार से एज का बाइफर्केशन जो है वो हॉकी गेम में किया गया है।
तो मृणाल चौबे जी, हम बात कर रहे हैं हॉकी के खेल की, तो अब हम जानना चाहेंगे कि ये जो हॉकी का खेल है इसमें एक जो खिलाड़ी होता है उसे किस तरह तैयार होना चाहिए हॉकी के एक बेहतर प्रदर्शन के लिए। साथ ही हम जानना चाहेंगे कि हॉकी के खेल के नियमों के बारे में।
हॉकी खेल 11 खिलाड़ियों के साथ ग्राउंड के अंदर खेला जाता है, जिसमें एक गोलकीपर होता है और जो आगे खेलने वाली खिलाड़ी हैं उनको हम स्ट्राइकर कहते हैं, जो बीच में खेलने वाले खिलाड़ी हैं उनको मिडफील्डर कहते हैं और जो पीछे जो खेलते हैं वो खिलाड़ी उनको डिफेंडर और डिफेंडर्स के पीछे गोलकीपर।
जी।
हॉकी खेल पहले जो है सत्तर मिनट का खेला जाता था, लेकिन अभी नियम चेंज हो गया है और हॉकी खेल में एडवर्टाइजमेंट जो आया जाए उसको ध्यान में रखते हुए पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर खेले जाते हैं। एक क्वार्टर के बाद में दो मिनट का ब्रेक दिया जाता है, एक हाफ टाइम का ब्रेक होता है जिसमें पांच से दस मिनट का ब्रेक दिया जाता है। और आजकल जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो प्रतियोगिताएं हैं वो हॉकी के एस्ट्रोटर्फ मैदान में खेले जाते हैं, जिस जिसे हम कृत्रिम घास कहते हैं। उस पर पानी का छिड़काव किया जाता है और उसके पश्चात हॉकी का खेल उसमें खेला जाता है।
श्रोताओं, खेल संसार कार्यक्रम में अभी हम बात कर रहे थे छत्तीसगढ़ के अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी मृणाल चौबे जी से। मृणाल चौबे जी, खेल संसार कार्यक्रम में आपने हमारे श्रोताओं को हॉकी के बारे में अपने अनुभव साझा किए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
खेल संसार कार्यक्रम से अब हमें यही अनुमति दीजिए। नमस्कार।